Hello friends, welcome back to my channel. बड़े बुजुर्गों द्वारा बताए गए ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, अगर चूहों से परेशान हो तो पुदीने को कुचलकर हर दरवाजे के किनारे पर रख दें, इससे चूहे नहीं आएंगे। नंबर दो, जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की दिक्कत हो तो उन्हें बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर तीन, खाना खाते समय खाने को सूंघना नहीं चाहिए, इससे बदहजमी होती है। नंबर चार, अदरक का पानी पीने से खून साफ रहता है, जिसका असर त्वचा पर बढ़ती चमक के रूप में दिखाई देता है। साथ ही पिंपल्स और स्किन इन्फेक्शन जैसी समस्याओं से बचाता है। नंबर पाँच, शरीर का डाइजेशन सिस्टम खराब होने पर कब्ज और एसिडिटी की परेशानी होती है। ऐसे में गुड़ और चना खाएं, इससे फाइबर, इसमें फाइबर होता है जो पाचन शक्ति को ठीक रखता है। नंबर छः, खाना खाने के बाद थोड़ा मीठा खाने से पेट संबंधी रोग दूर होते हैं और लंबी उम्र होती है। नंबर सात, लौकी को काटकर सुखाकर नारियल तेल में पाक पकाकर इस तेल को छानकर एक बोतल में रख लें और इस तेल से सिर में मसाज करने से सफ़ेद बाल काले हो जाते हैं। नंबर आठ, जिन औरतों के पेट ज़्यादा बढ़ रहा हो वह लहसुन के रस से पेट पर मालिश करें, इससे बढ़ता हुआ पेट कम होने लगेगा। नंबर नौ, अगर कोई इंसान ज़्यादा चावल का सेवन करता है तो उसे दमे की बीमारी हो सकती है। नंबर दस, जिन औरतों के चेहरे पर छाइयाँ व छाइयाँ है वह हरी मिर्च की चटनी बनाकर खाया करें, इससे छाइयाँ दूर हो जाएंगी। नंबर ग्यारह, अगर घर में मच्छर मक्खियाँ ज़्यादा होती है तो पानी में नमक मिलाकर घर का फर्श धोने से मच्छर मक्खियाँ नहीं आएंगे। नंबर बारह, शरीर में कमजोरी हो तो मुनक्का का सेवन करने से शरीर में ताकत आती है। नंबर तेरह, रोज़ाना सुबह खाली पेट पैर पैदल चलने से उम्र बढ़ती है। नंबर चौदह, दूध में शहद मिलाकर पीने से दिमाग ताकतवर बनता है और इससे तेज नज़र भी होती है। नंबर पंद्रह, खाना खाते समय कच्चा प्याज खाने से दिल की धड़कन बेहतर होती है। नंबर सोलह, शकरकंदी फेफड़ों को ताकतवर बनाती है। नंबर सत्रह, नाखूनों को समय पर काटने से सुस्ती नहीं होती। नंबर अठारह, कच्चा शलगम खाने से दिमाग और नज़र तेज होती है। नंबर उन्नीस, अगर पेट में दर्द की समस्या हो तो पुदीने के पत्ते चबा लें, इससे पेट दर्द में आराम मिलता है। नंबर बीस, अगर आपके शरीर में कमजोरी महसूस होने लगे तो दूध में एक दो खजूर उबालकर सेवन करना शुरू कर दें। नंबर इक्कीस, बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए तेल में कड़ी पत्ता और थोड़ी सी राई डालकर पकाएं, इससे बालों में बालों पर लगाएं, इससे झड़ना रुक जाता है और बालों की लंबाई भी बढ़ने लगती है। नंबर बाईस, दूध में जीरा डालकर पीने से पेट बाहर नहीं निकलता। नंबर तेईस, बार बार उल्टी होने पर बर्फ चूसने से उल्टी आना बंद हो जाता है।
नंबर चौबीस, यदि रात में नींद पूरी नहीं होती है तो चेहरे की चमक कम होने लगती है और चेहरा मुरझाया हुआ नजर आने लगता है। साथ ही समय से पहले चेहरे पर बुढ़ापा दिखाई देने लगता है। नंबर पच्चीस, यदि आप अल्युमिनियम के बर्तन में खाना बनाते हैं तो कभी भी खाना बनाते समय उसमें नींबू का रस ना डालें। नंबर छब्बीस, जिन लोगों में खून की कमी होती है उनमें उन्हें बैगन का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर सत्ताईस, अगर भूख ना लगने की समस्या हो तो गर्म पानी में काली मिर्च, नमक और नींबू का रस मिलाकर पी लिया करें, इससे आपको भूख लगने लगेगी। नंबर अट्ठाईस, रोजाना शाम को किशमिश के सेवन से शरीर को ताकत मिलती है। नंबर उनतीस, कच्चे लहसुन का स्वाद अच्छा नहीं होता, लेकिन इसके सेवन से हमारे फेफड़ों में सूजन, संक्रमण और घाव जैसी समस्या नहीं होती है। नंबर तीस, गला खराब हो तो आवाज़ ना निकल रही हो तो कच्चा अमरूद जलाकर खाएं, इससे गला ठीक हो जाएगा। नंबर इकतीस, अगर आप वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आप अखरोट, केला और सेब से बने जूस का सेवन करें। नंबर बत्तीस, टॉवल को हल्के गर्म पानी में भिगोकर अपने चेहरे पर 10-15 मिनट तक रखें। ऐसा करने से आपके ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स दूर हो जाएंगे। नंबर तैंतीस, सुबह खाली पेट नारियल पानी पीने से आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है और आपका मेटाबॉलिज्म तेज होता है। नंबर चौंतीस, मेहंदी में नारियल तेल मिलाकर सिर पर लगाने से बाल लंबे और घने होते हैं। नंबर पैंतीस, शुगर के मरीज के लिए कच्ची पत्ता गोभी खाना बहुत फायदेमंद होता है। नंबर छत्तीस, यदि आप जल्दी अमीर बनना चाहते हैं तो सुबह उठकर परिंदों को पीने के लिए पा-, ताज़ा पानी रख दिया करें। नंबर सैंतीस, सुबह नाश्ते में कुछ खाने के बाद ही आपको चाय पीनी चाहिए, नहीं तो यह सेहत के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। नंबर अड़तीस, कच्चे आम के छिलकों का काढ़ा बनाकर रोजाना एक चम्मच पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। नंबर उनचालीस, सुबह भीगे हुए चने खाने से याददाश्त तेज होती है, साथ ही आपके मसल्स स्ट्रांग बनते हैं। नंबर चालीस, ज़्यादा चाय पीने की आदत हड्डियों को कमज़ोर बना देती है, इसलिए चाय का सेवन कम करें। इसकी जगह आप ग्रीन टी पी सकते हैं। ग्रीन टी स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होती है। नंबर इकतालीस, रोज़ सुबह आपको सबसे पहले एक दो गिलास गुनगुना पानी पीना चाहिए। यह शरीर से टॉक्सिन पदार्थ को निकालता, निकालना और पेट को साफ रखने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। नंबर बयालीस, मल मूत्र का त्याग बैठकर करें व उस समय दांत को खींच कर रखें। नंबर तैंतालीस, आप जब भी मिठ-, कोई मिठाई खाएं कुल्ला अवश्य करें। नंबर चौवालीस, यदि स्वस्थ रहना है तो शराब, धूम्रपान और बुरे व्यसनों से दूर रहना चाहिए। नंबर पैंतालीस, हर जेवर और गहनों को डिब्बे में एक चौक का टुकड़ा रख देने से गहने काले नहीं पड़ते। नंबर छियालीस, जो लोग खाना खाकर नहाते हैं उनकी त्वचा का रंग सांवला होने लगता है। नंबर सैंतालीस, लकड़ी का कंघा इस्तेमाल करें, इससे बाल कम टूटते हैं और मजबूत रहते हैं। नंबर अड़तालीस, तेज चलने वाले इंसान का शरीर कभी ढीला नहीं पड़ता। नंबर उनचास, सिर की देसी घी से मालिश करें, इससे आपका दिमाग ताकतवर बनेगा और सिर दर्द भी दूर हो जाएगा। नंबर पचास, पेट के बल सोने से इंसान जल्दी बूढ़ा होने लगता है। नंबर इक्यावन, अगर आपकी नाक बंद हो जाए तो गुड़ की धुनी लें। नंबर बावन, ज़्यादा गर्म पानी से अपने चेहरे को ना धोएं, इससे त्वचा जल्दी बूढ़ी नज़र आने लगती है। वीडियो में बताई गई जानकारी सामान्य जानकारी पर आधारित है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ही यह नियम अपनाएं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दें और साथ ही अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्थ रहे। धन्यवाद।